नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं aunindyo चक्रवर्ती। corona virus ने जितना हम लोगों को अपने चपेट में किया है, उससे ज्यादा हमारी इकोनॉमी या अर्थव्यवस्था को बीमार किया है। आप देखिए, फैक्ट्रियां बंद हैं, दुकानें बंद हैं, ढाबा रेस्टोरेंट बंद हैं, लाखों लोगों की नौकरियां गई है और शहर में काम नहीं है। इसके चलते हमारे शहरों में जो माइग्रेंट लेबर यानी कि प्रवासी श्रमिक हैं वो घर वापस चले गए हैं अपने गांव में। और इससे जूझने के लिए मोदी सरकार ने क्या किया है, modinomics का क्या फॉर्मूला है? फॉर्मूला नंबर एक है, गरीबों को लगभग गरीबी रेखा के आसपास कुछ देकर खुश रखिए। और फॉर्मूला नंबर दो है एक विशाल मेगा लोन मेला। क्या इससे कोई फायदा होने वाला है या स्थिति और भी खराब होगी? इसी का हिसाब लेंगे आज के इस एपिसोड में। अब हम सब जानते हैं कि lockdown के वक्त देश में खरीद फरोख्त बिल्कुल ठप हो गई थी, लेकिन कितनी हुई इसका अगर हमें कोई अंदाज़ा लगाना है तो एक आंकड़े से लगभग हमें पता चल जाएगा, और वो है gst कलेक्शन। क्योंकि हर एक सर्विस और गुड जो हम खरीदते हैं, जो भी चीज़ हम खरीदते हैं या सर्विस लेते हैं, उस पर टैक्स लगता है, gst लगता है। तो कितना सरकार ने gst कलेक्ट किया उससे पता चल जाएगा कि कितना फर्क खरीद फरोख्त हुआ है। अब पिछले साल हर महीने लगभग एक लाख करोड़ के आसपास gst का कलेक्शन औसतन होता था, और इस अप्रैल में क्या हुआ lockdown के वक्त, वो गिरकर लगभग बत्तीस हजार करोड़ पे उतर आया। बत्तीस हजार करोड़ मतलब लगभग बहत्तर प्रतिशत पिछले अप्रैल के तुलना में कम। और मई में थोड़ा बेहतर हुआ, लेकिन वहां पर भी बासठ हजार करोड़ के आसपास कलेक्शन gst का हुआ है, वो भी पिछले मई के तुलना में अड़तीस प्रतिशत कम है। हाँ, इसका एक कारण ज़रूर था कि चीज़ें अगर बेची भी गई हैं तो सरकार ने gst देने में छूट दे रखी थी। कहा गया था कि जून का जो gst है उसके साथ आप अप्रैल मई का gst भी दे सकते हैं। तो कहा जा रहा था कि जून में अप्रैल मई का भी कुछ कुछ हिस्सा gst का आएगा और gst की जो कलेक्शन है वो बढ़ेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। जून में भी, क्योंकि lockdown थोड़ा दिन ज़्यादा चला, जून में भी gst का कलेक्शन सिर्फ लगभग इक्यानवे हज़ार करोड़ के आसपास हुआ, यानी कि इक्यानवे हज़ार करोड़, जो कि पिछले साल की तुलना में नौ प्रतिशत कम है। अगर हम पहली तिमाही देख ले, हर एक अर्थव्यवस्था में जब हम देखते हैं तो तीन तीन महीने का चीज देखा जाता है जिसको एक क्वार्टर कहा जाता है। पहली तिमाही देख लेते अप्रैल मई जून, इसमें कितना कलेक्शन हुआ। याद रखिए अप्रैल मई में कुछ चीजें बेचे गए हैं, उसका gst जून में कलेक्ट हुआ है। हाँ, सरकार कह रही है कुछ जुलाई में भी आएगा, लेकिन फिर भी अगर हम पहली तिमाही अप्रैल मई जून का देख ले तो gst कलेक्शन कुल जो हुआ है वो लगभग एक लाख अस्सी हजार करोड़ के आसपास, एक लाख अस्सी हजार करोड़ के आसपास gst कलेक्शन हुआ है, और जो कि पिछले साल के तुलना में इकतालीस प्रतिशत कम है, मतलब आधे से थोड़ा ज्यादा gst कलेक्शन हुआ है। इतना कम हो गया है देश में खरीद फरोख्त। अब आप कहेंगे कि भैया जब फैक्ट्रियां बंद है, दुकानें बंद है, तो खरीद फरोख्त कैसे हो सकती है, यानी मांग हो भी सप्लाई नहीं है तो खरीदेंगे कैसे? ये सही है, लेकिन ये अर्ध सत्य है, क्योंकि फैक्ट्रियों का सप्लाई एक महीना बंद होने से फर्क नहीं पड़ता और lockdown के वक्त भी ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा होगा, क्योंकि फैक्ट्रियों के पास एक दो महीने का स्टॉक रहता है। और आप जानते हैं पिछले साल तो वैसे ही चीज़ें बिकी नहीं, तो स्टॉक जो है थोड़ा ज़्यादा ही था। आपने भी अगर कुछ भी चीज़ lockdown के बीच में खरीदा होगा, आप अगर उसका मैन्युफैक्चरिंग डेट देख लेते तो आप देखते ये सब lockdown के पहले का मैन्युफैक्चरिंग डेट लगकर आया है। लेकिन तीन महीने अगर फैक्ट्री बंद हो, जितना भी इन्वेंट्री या स्टॉक है वो खाली हो जाए, उसके बाद तो कमी आएगी, शॉर्टेज आएगी। और शॉर्टेज जब होता है तब क्या होता है? शॉर्टेज जब होता है चीज़ों का तो उनके दाम बढ़ जाते हैं। ये इकोनॉमिक्स का एबीसी है। लेकिन क्या ऐसा हुआ है? चलिए सबसे पहले हम देखते हैं कि जो हमारे देश की फैक्ट्रियां हैं, कारखानों हैं, कारखाने हैं, उसमें उत्पादन कितना हुआ है। इसका डेटा जो सरकारी डेटा है वो काफ़ी देर में आती है, लेकिन एक प्राइवेट डेटा हमारे सामने आता है जो कि 2005 से लगातार सर्वे चल रहा है, मंथली सर्वे। इसको कहा जाता है पीएमआई, यानी परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स। इससे क्या पता चलता है? अगर ये पीएमआई 50 से ज़्यादा हो तो कहा जाता है कि उत्पादन बढ़ रहा है, और अगर ये पीएमआई 50 से कम हो तो कहा जाता है उत्पादन घट रहा है। अब आप देखिए अप्रैल में पीएमआई कितना था? 27 के आसपास था, यानी उत्पादन बहुत ज़्यादा घटी थी। मई में थोड़ा सा बढ़ा, लेकिन वो भी 31 के आसपास पहुंचा, यानी तब भी उत्पादन कम हो रही थी। कहा जा रहा था कि जून में जब lockdown खत्म होगा तो तेज़ी से बढ़ेगा, क्योंकि फैक्ट्रियां बंद है, सप्लाई कम हो रहा है, तो तेज़ी से ये खुलेगा। लेकिन आप जानते हैं सोशल डिस्टेंसिंग चला है, फैक्ट्रियां पूरी तरह अभी तक खुली नहीं है, कहीं कहीं पे कारखाने बंद भी हो गए हैं, covid 19 वहाँ पर पहुँच गई इसके चलते। तो जून में भी जो पीएमआई का डेटा हमारे सामने आ रहा है वो भी 50 से कम है, सैंतालीस दशमलव दो, यानी अब भी फैक्ट्रियों का उत्पादन कम हो रहा है। पहली तिमाही अगर हम देखें, मैंने आपको बोला क्वार्टर देखा जाता है इकोनॉमिक्स में, पहली तिमाही अप्रैल से जून का अगर हम देखें 2020 का, तो ये 15 साल में सबसे कम पीएमआई है। जब से ये डेटा कलेक्ट किया जा रहा है तब से सबसे कम पीएमआई है। आप कहेंगे ये तो होना ही है, lockdown हुआ है, 15 साल में ऐसा कभी हुआ ही नहीं कि लोग अपने घर में तीन-तीन महीने तक बैठे रहे। जी हाँ, ये सही है, लेकिन क्या है, जब ऐसा होता है तो क्या होगा? इसका मतलब है शॉर्टेज होगा। यानी जब आप दुकानों में जो खुल गए हैं या अमेजॉन या फ्लिपकार्ट से सामान मंगवाएंगे तब आपको लगेगा कि सामान है नहीं और सामान के दाम बढ़ जाएंगे क्योंकि शॉर्टेज हो गया है, सप्लाई नहीं है। लेकिन क्या ऐसा हुआ है? आंकड़े क्या कहते हैं? इसी सर्वे से हमें पता चल रहा है कि जून में भी, अप्रैल में भी तो हुआ ही था, जून में भी जो कच्चा माल खरीदते हैं और जो फैक्ट्री उत्पादन करते हैं, सामान बनाते हैं, जिसको हम आउटपुट कहते हैं, और इनपुट जो कच्चा माल खरीद कर सामान बनाते हैं, दोनों के दाम कम हो गए। यानी कि जो कच्चा माल बेच रहे हैं, जो इनपुट सप्लाई कर रहे हैं, उनको भी उचित दाम नहीं मिल रहा है, और जो ये इनपुट लेकर, कच्चा माल लेकर सामान बनाकर बेच रहे हैं, उनको भी उचित दाम नहीं मिल रहा है। इसका मतलब क्या है? सप्लाई जिस रेट से घटी है उससे ज्यादा तेजी से डिमांड घटी है। इसका कारण एक ही है कि लोगों के हाथ में पैसे नहीं है, लोगों को डर है, मिडिल क्लास को डर है, जो खरीदने वाली क्लास है उसको डर है कि अगर हम कुछ भी खरीदेंगे तो खर्चा कर देंगे, आगे हमारी इनकम रहेगी या नहीं, नौकरी रहेगी या नहीं, पे कट हो जाएगा या नहीं, ये पता नहीं। तो इसका मतलब है जिस रेट से सप्लाई घटी है उससे तेजी से मांग घटी है, क्योंकि लोग खर्चा नहीं करना चाहते, पैसा अपना बचाना चाहते हैं। तो आप देखिए मोदी जी का फॉर्मूला क्या है, एक तो गरीबों को पाँच-पाँच किलो अनाज देना और थोड़ा बहुत MNREGA में काम बढ़ाना। इससे क्या फायदा होने वाला है? गरीब जो हैं वो गरीबी रेखा के आसपास अपना जिंदा रहेंगे, लेकिन क्या चीज़ों की मांग बढ़ेगी? जी नहीं, क्योंकि हाथ में कितने पैसे आएंगे उनके, चार पाँच छः हज़ार रुपए जो आएंगे उससे वो चीज़ें खरीदने नहीं वाले, जिसको हम एसेंशियल्स कहते हैं, बहुत ज़रूरी चीज़ें, उसी पे खर्चा होगा, यानी मांग उससे तो बढ़ नहीं सकती। अब मोदी सरकार एक और चीज़ क्या कर रही है, लोन मेला, लोन दे रही है कंपनियों को कि आप निवेश कीजिए, आपको हम सस्ते में लोन देंगे। अच्छा, बिजनेस लोन कब लेता है? बिजनेस के लोग तभी लोन लेते हैं जब उनको लगता है कि वो जो चीज़ बना रहे उसकी मांग बढ़ेगी, उसकी मांग बढ़ेगी, इसलिए उसका प्रोडक्शन बढ़ाना चाहिए, इसलिए मशीन खरीदो, लोगों को काम पे लगाओ, आपके पास वो पैसे नहीं है, लोन ले लो। लोन का अगर आपको ब्याज 10% भी देना पड़े, नया जो आप बेचोगे उस पर मुनाफा आपका, आपका अगर 15% हुआ तो ये जो गैप है इसी से आपका फायदा है, इसलिए लोन जो आप ले रहे हैं उससे आपका मुनाफा ज्यादा होगा। लेकिन इस वक्त जब मांग कम हो गई है तो बिजनेस लोन क्यों लेंगे?
इसलिए लेंगे क्योंकि उनके पास आमदनी नहीं है। वो लोन लेंगे तो वेतन और मजदूरी देने के लिए, ऑफिस और फैक्ट्री का खर्चा, रेगुलर खर्चा जो है वो चलाने के लिए लोन लेंगे। और अगर आमदनी वही ठेंगा का ठेंगा है और खर्चा ज़्यादा है, लोन लेकर खर्चा कर रहे हैं, तो आमदनी आपकी कम हो रही है, लेकिन जो लोन और ब्याज आपको देना है वो बढ़ रहा है, वापस जो करना है। ऐसे में क्या होगा? ऐसे में आ, बहुत सारे ऐसी कंपनियां हैं जो लोन लेगी, अब वो लोन वापस नहीं कर पाएगी। अब हमारे देश में जो बैंकिंग और फाइनेंस सेक्टर हो वो बहुत दिनों से खराब लोन के नीचे दबे हुए हैं, जिसको एनपीए कहा जाता है, यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट। वो ऐसे लोन हैं जो दिए तो गए हैं लेकिन वो वापस आने वाले नहीं हैं। अब ये जो मोदी जी का लोन मेला है, इससे और भी ये बर्डन बढ़ सकता है बैंकिंग सेक्टर पर। ये जब बढ़ेगा, इसका पैसा कौन देगा? सरकार को ही देना पड़ेगा। और वो सरकार का जो खजाना है वो कौन भरता है? हम और आप भरते हैं, चाहे वो gst देकर या इनकम टैक्स देकर या पेट्रोल और डीजल जिस पे टैक्स बढ़ा है उस पे टैक्स देकर। यानी आप समझ रहे हैं ना, अच्छे दिन आ गए ना आपके, खुश हैं?